नमस्कार, Prabhasakshi News Network के खास कार्यक्रम Poorvottar Lok में आप सभी का स्वागत है। असम सरकार ने एक बड़ा फैसला करते हुए कहा है कि कल्याणकारी योजनाओं के व्यवहारिक कार्यान्वयन का आकलन करने के लिए मंत्री एक-एक गांव में पांच दिन बिताएंगे। साथ ही Manipur सरकार ने आश्वासन दिया है कि जल्द ही मोबाइल इंटरनेट सेवाएं बहाल कर दी जाएंगी। इसके अलावा Mizoram में Rahul Gandhi ने कांग्रेस के प्रचार अभियान की शुरुआत कर चुनावी माहौल गर्मा दिया है। वहीं Tripura को नए राज्यपाल मिले हैं तो दूसरी ओर नगालैंड में एक विधानसभा सीट पर होने वाले उपचुनाव के लिए प्रचार जोरों पर है। ArunachalPradesh में दो उग्रवादी पकड़े गए और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री के पूर्वोत्तर क्षेत्र के दौरे पर कई राज्यों को बड़ी सौगातें मिली हैं। इसके अलावा भी पूर्वोत्तर क्षेत्र से कई समाचार रहे, आइए डालते हैं सभी पर एक नजर और सबसे पहले बात करते हैं असम की। असम से आए समाचारों की बात करें तो आपको बता दें कि राज्य के सभी मंत्री विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं के व्यवहारिक आकलन के लिए वर्ष के अंत में एक-एक गांव में पांच दिन बिताएंगे। मंत्रिमंडल के फैसले के मुताबिक प्रवास के दौरान मंत्री चाय बागान क्षेत्रों में सौ विद्यालयों सहित चार सौ नए स्कूल भवनों की नींव भी रखेंगे। पुराने स्कूलों के नवीनीकरण के लिए प्रत्येक विद्यालय को सात करोड़ रुपए आवंटित किए जाएंगे। मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व सरमा की अध्यक्षता में हुई बैठक में निर्णय लिया गया कि सभी मंत्री पच्चीस दिसंबर से दस जनवरी के बीच पांच दिन और पांच रातों के लिए किसी एक विशेष गांव में रहेंगे। इसके अलावा नवरात्रि के दिनों में गुवाहाटी में स्थित विश्व प्रसिद्ध कामाख्या मंदिर में देश भर से श्रद्धालुओं का तांता लगा हुआ है। श्रद्धालु मां के दर्शन कर खुश नजर आ रहे हैं।
हम लोग वेस्ट बंगाल से आए हैं, पूर्व मिदनीपुर डिस्ट्रिक्ट कंटाई से।
तो कैसा लग रहा है?
यहाँ बहुत अच्छा लग रहा है। यहाँ तो माँ का मंदिर से हम लोग जो प्रवेश किया है, हम लोग तो सब कुछ भूल गए हैं, सिर्फ माँ का दर्शन करने के लिए माँ का नाम लेते लेते ही पूरा एकदम भगवान का घर पहुंच गया हम लोग। आज नंबर का पंचमी है, हम लोग का काल षष्ठी है, सप्तमी है, दुर्गा पूजा का मौसम है, अभी बहुत अच्छा लग रहा है। हम तो समझते हैं कि हम जो पैदा हुए हैं, हम जन्म हुए हैं, जन्म होने के बाद हमारा ये किस्मत में जो मिला आज कामाख्या देवी मंदिर में दर्शन करने के लिए, आप लोग सभी लोग से मिलने के लिए, ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। यहाँ सबको दर्शन करने के लिए सबको मौका नहीं मिलता है। हम तो सबसे अच्छा समझते हैं, सबसे किस्मत वाला समझते हैं कि हम अब यहाँ माँ का दर्शन के लिए है, माँ का मंदिर में आज हमको आने का मौका मिला है।
यहाँ आके बहुत मजा लग रहा है, अच्छा लग रहा है। पूजा, पूजा तो अच्छा रहेगा, यहाँ आके वो मजा आ रहा है और
और ये पहली बार पहली बार है
हाँ, पहली बार आया है।
तो आ- आके कैसा लगा? मतलब हर साल आने को मन करेगा या आएंगे आएंगे कि नहीं नेक्स्ट ईयर?
हाँ, <laughs> वो अगली बार सोचेंगे ना।
Manipur से आए समाचारों की बात करें तो आपको बता दें कि राज्य के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने कहा है कि राज्य में चार से पांच दिन के भीतर मोबाइल इंटरनेट सेवाएं बहाल कर दी जाएंगी। मुख्यमंत्री ने कैबिनेट की बैठक के बाद नगा बहुल उखरुल जिले के लघु सचिवालय में एक सार्वजनिक कार्यक्रम में कहा, मैं मोबाइल इंटरनेट प्रतिबंध के कारण लोगों को हो रही कठिनाइयों को समझता हूं। सरकार को इसके लिए मजबूर होना पड़ा क्योंकि कुछ तत्व हमेशा स्थिति का फायदा उठाने और परेशानी पैदा करने की कोशिश करते हैं। उन्होंने कहा, हालांकि मैं आपको आश्वस्त करना चाहता हूं कि अगले चार से पाँच दिन में मोबाइल इंटरनेट सेवाएं बहाल हो जाएंगी। बीरेन सिंह ने उखरुल और कामजोंग जिलों में कई परियोजनाओं की आधारशिला रखी और चौंसठ करोड़ से ज़्यादा रुपए की कई योजनाओं का उद्घाटन भी किया। इसके अलावा Manipur के राज्यपाल अनुसुईया उइके को चुराचांदपुर कस्बे में वॉल ऑफ रिमेम्बरेंस के पास कुकी जो समुदाय की कुछ महिलाओं ने सुबह करीब दस बजकर चालीस मिनट पर रोक लिया और अपने लिए अलग प्रशासन की मांग की। पुलिस ने यह जानकारी दी। राज्यपाल जिले में ईसीए चर्च सोंगेल और ईसीए चर्च तुईबोंग में स्थित दो राहत शिविरों का दौरा करने जा रही थी, तभी उन्हें रोका गया। राज्य में गत तीन मई को भड़की जाति हिंसा के बाद से इन शिविरों में सैकड़ों कुकी लोगों ने शरण ले रखी है। उइके ने रास्ते में महिलाओं को देखा तो वह अपनी गाड़ी से उतरी और उन्हें बताया कि वह राहत शिविरों में लोगों की स्थिति देखने आई थी। राज्यपाल ने कहा कि वह देखना चाहती थी कि पिछले चार महीने से राहत शिविरों में रहने वाले लोगों के लिए पर्याप्त चिकित्सा आपूर्ति हो पा रही है या नहीं। Tripura से आए समाचारों की बात करें तो आपको बता दें कि झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास को ओडिशा और भारतीय जनता पार्टी के नेता इंद्रसेन रेड्डी नल्लू को Tripura का राज्यपाल नियुक्त किया गया है। राष्ट्रपति भवन से बुधवार को जारी एक विज्ञप्ति के अनुसार राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को ये नियुक्तियां करते हुए खुशी हो रही है। इसमें कहा गया है कि दोनों पदों पर नियुक्ति उस तारीख से प्रभावी होंगी जब दास और नल्लू अपने अपने कार्यभार संभालेंगे। बीजेपी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास 2014 से 2019 तक झारखंड के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। इंद्रसेन रेड्डी नल्लू तेलंगाना से बीजेपी के नेता हैं। इसके अलावा कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi ने सोमवार को पार्टी की Tripura इकाई के नेताओं के साथ बैठक की। Rahul Gandhi Mizoram जाने के लिए एमबीबी हवाई अड्डे पर उतरे। पार्टी के एक वरिष्ठ नेता ने बताया कि Rahul Gandhi ने हवाई अड्डे के लाउंज में Tripura कांग्रेस नेताओं के साथ एक संक्षिप्त संगठनात्मक बैठक की। नगालैंड से आए समाचारों की बात करें तो आपको बता दें कि नगालैंड में सत्तारूढ़ नेशनलिस्ट डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी ने मोन जिले की तापी विधानसभा सीट पर उपचुनाव के लिए मंगलवार को वांगपांग कोन्याक को अपना उम्मीदवार घोषित किया। एनडीपीपी विधायक नोके वांगनाओ का 28 अगस्त को निधन हो गया था, जिसके कारण यह उपचुनाव हो रहा है। सात नवंबर को उपचुनाव के लिए मतदान होगा और नतीजे की घोषणा तीन दिसंबर को की जाएगी। उपचुनाव लड़ने के लिए उनतालीस वर्षीय कोन्याक ने नवीन नवीकरणीय ऊर्जा निदेशालय के अधीक्षक के पद से इस्तीफा दे दिया।
ArunachalPradesh से समाचारों की बात करें तो आपको बता दें कि सुरक्षा बलों ने ArunachalPradesh के लोंगडिंग जिले से एनएससीएन आईएम के दो उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने यह जानकारी दी है। पुलिस ने बताया कि गिरफ्तार किए गए दो विद्रोहियों में से एक व्यक्ति प्रतिबंधित संगठन एनएससीएन आईएम का सक्रिय कार्यकर्ता है। उन्होंने बताया कि उपलब्ध सूचनाओं पर कार्रवाई करते हुए असम राइफल्स की खोंसा बटालियन ने लोंगाडिंग पुलिस के साथ मिलकर शनिवार को जिले के चोप गांव से दोनों उग्रवादियों को पकड़ा है। Mizoram से आए समाचारों की बात करें तो आपको बता दें कि बीजेपी ने 7 नवंबर को होने वाले Mizoram विधानसभा चुनाव के लिए निवर्तमान अध्यक्ष और सत्तारूढ़ एमएनएफ से हाल ही में पार्टी में शामिल होने वाले कई अन्य नेताओं समेत 23 उम्मीदवारों के नामों की बुधवार को घोषणा की। बीजेपी ने ज्यादातर नए चेहरे उतारे हैं, जबकि इनमें से 4 प्रत्याशी महिलाएं हैं। नामांकन दाखिल करने की अंतिम तारीख 20 अक्टूबर है। मतदाताओं द्वारा खंडित जनादेश दिए जाने का अनुमान जताते हुए बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष वनलाल मुआका ने कहा है कि पार्टी कांग्रेस को छोड़कर किसी भी अन्य दल के साथ चुनाव के बाद गठबंधन करने से नहीं हिचकिचाएगी। इसके अलावा कांग्रेस ने Mizoram में आगामी विधानसभा चुनाव के लिए मंगलवार को अपना घोषणा पत्र जारी किया, जिसमें पुरानी पेंशन योजना बहाल करने, गरीब परिवारों को 750 रुपये में गैस सिलेंडर देने और अस्पतालों में मुफ्त इलाज के लिए प्रति परिवार 15 लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा प्रदान करने समेत कई वादे किए गए हैं। वहीं कांग्रेस ने लुंगलेई दक्षिण सीट से मरियम एन हांगचल को अपना उम्मीदवार भी बनाया है। इसके अलावा कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने मंगलवार को दावा किया कि विपक्षी गठबंधन इंडिया देश के 60% हिस्से का प्रतिनिधित्व करता है, जो बीजेपी से भी अधिक है। Rahul Gandhi ने आरोप लगाया कि Mizoram की दोनों प्रमुख पार्टियां मिजो नेशनल फ्रंट और विपक्षी जोरम पीपुल्स मूवमेंट का इस्तेमाल भारतीय जनता पार्टी ईसाई बहुल राज्य में पैर जमाने के लिए कर रही है। उन्होंने कहा कि यदि कांग्रेस Mizoram में सत्ता में आती है तो बुजुर्गों को 2000 रुपये प्रतिमाह पेंशन, 750 रुपये में गैस सिलेंडर और उद्यमियों को समर्थन देगी। पार्टी उम्मीदवारों के प्रचार के लिए चुनावी राज्य Mizoram की यात्रा के दौरान राजधानी आइजोल में Rahul Gandhi ने संवाददाताओं से कहा कि विपक्षी गठबंधन अपने मूल्यों, संवैधानिक ढांचे और धर्म या संस्कृति से परे लोगों की खुद को अभिव्यक्त करने और सद्भाव से रहने की स्वतंत्रता को संरक्षित कर भारत की अवधारणा की रक्षा करेगा। इसके अलावा Mizoram के मुख्यमंत्री जोरमथांगा ने कहा है कि उनकी पार्टी मिजो नेशनल फ्रंट सत्ता में लौटेगी और 40 सदस्यीय विधानसभा के लिए हो रहे चुनाव में 25 से 35 सीटें हासिल करेगी। मुख्यमंत्री ने यह भी दावा किया कि 2018 के विधानसभा चुनाव में एमएनएफ द्वारा सत्ता से बेदखल हो चुकी कांग्रेस 7 नवंबर को होने वाले चुनाव में एक भी सीट हासिल नहीं कर सकेगी। जोरमथांगा ने साक्षात्कार में बताया, हम आगामी विधानसभा चुनाव के लिए खुद को तैयार करने में व्यस्त हैं। हमें वास्तव में उम्मीद है कि हम बहुमत हासिल करने और फिर से सरकार बनाने में सक्षम होंगे। उन्होंने कहा, मैं 25 से 35 सीट हासिल करने की उम्मीद कर रहा हूं।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।